कि तो मेन कंपोनेंट ओफ लेजर के लिए क्या क्या चीज़ें दुरूट हैं तो लेजर के लिए पेसिकली थ्री कंपोनेंट जरूरी है पहला एक्टिव मीडियम जिसके अंदर हमें लेजिंग कराना है वो मीडियम एक्तिमीडियम चाहिए पहला कंपोनेंट दूसरा पंपिंग टेक्निक कौहन से पंपिंग टेक्निक यूज कर रहे हैं हम उस मैटीरियल को एक्साइडिट करने के लिए ही और आप्टिकल जलेटर तो अल्डी में बता चुक्यों एक्टिमीडियम क्या होता है इंते लिकर्ट्वट फिर में ब्रिकूट में हो सकता है जैसे रूभी लेजर के अंदर इसुआलिड एक्तिमीडियम इन green तो क्या है कि औलाडी एक्टिमीडियम हमें नोव्य है खोड़ने लेजर के लिए हमारा एलुमिनियम और प्रोमियम आक्साइड का मिक्षर है रूबी रुस्टल वह मारा है एक्टिभ मेडियम है लियुम नियून के लियून दोनों एक्टिभ मेडियम हो गए हमारे जिसके एक्साइटिड करके पंपिंग टेकनिक भी रूभी थिया सब्सक्राइब कर से इस bench λाइड रहां तो इसमें क्या कर रखा है एक साइटống अब्ला किक भीन ले रहा है एक साइट फुली डिनमिर रहा है एक साइट सब्सक्रायप्स तो हम विनडों भी बोलते हैं छिनकी में लेजर मीडियम के अंदेर इसे baik 될 abd को excited करना है और इसमें क्या करते हैं external energy supply देते हैं और इस material को excited करते हैं अब इन दोनों के बीच में जो fully reflecting mirror है और partially reflecting mirror है इन दोनों के बीच में हमारी optical resonator या cavity form होती है तो मैं next slide कर रही हूं बस यह पहले तीन पॉइंट्स लिख लिए फिर इसको समझाती हूं क्या हो टास में मैं यह डाइग्राम नहीं बनाना है तो मैंने यहां पर अनिमेशन की तुरूस को समझाने की कुशिश किये तो क्या किया है एक साइड हमारा पूली रिफ्लाक्टिंग एंड है एक साइड हमारा पार्श्री रिफ्लाक्टिंग एंड है जह हमारा विंडो की तरह काम भी करता है विंडो में इस जहां से हमें आउट्पुट मिन ली है ठीक है फिलहाल यहां पर मैंने रेजुनेटर समझाने के लिए गैस लेजर यूज किया यह सॉलिड स्टेट के लिए भी है इसको आप सॉलिए भी मान सकते हूं यहां लेकिन अभी क्योंकि यह जो डाइग्राम है मैंने हीलियोन वाला बना रहा है यह गैस लेजर के लिए बना रहा है ठीक है सबके लिए यह सेमी अप्लिकेविल है राजुनेटर के विटी ऐसे ही बनती है एक साइड को हम फुली रिफ्लाक्टिंग बनाते है एक को पार्शल नॉर्मल स्टेट में है जहां से हमने जब इलेक्रॉन फुल फूलो कराया तो इलेक्रॉन क्या होगा एनर्जी होगी इस में यह अपनी अनर्जी गैस एक्टम को ट्रांस्वर कर देगा उससे को लाइड करेगा गैस एन्ट में जाएगा और फिर उस्टाइम बात वापस आ λब री स μीडियं में आयेगा की करीं दो Emba के इंड भिग जए और से वापस रिफ्लेक्ट एक ‑‑ पिर इसके पास वापस आया गैस के अंदर हम के इंदर फिर हम यहां पे कंटिनियसली Pan का फंटो कराय जा रहे हैं Electron continuously gas में आए जा रहे हैं और gas के atom से collide करे जा रहे हैं और gas atom excited state में पहुंचे जा रहे हैं कि अभी हम just the levels कि बात में करने वो जब हम gas laser और Ruby laser पढ़ेंगे तब detail में पढ़ेंगे फिलाल यह मान लेते हैं कि हमारा यह excited level जो है MATA stable state है. इसका life time जादा है तो यह यहां पर ही स्टे करेगा 10 to power minus 3 seconds इतने में यह photon वापस इस medium में आया तो जो atom इस state में था यहां पर बना जेते हैं E2 state में जो atom था उससे interact करेगा और उसको stimulate करेगा कि वो higher energy state से lower energy state में है तो photon emit करेंगे अब दोनों इस direction में मूव करेंगे अब क्या करेंगे जब मूव करेंगे तो अब यह fully reflecting end की साइड आ गए फिर वहां से reflect pack होके फिर से इस gas medium में आ जाएंगे जो भी atom इने E2 state में मिलेगा उनसे interact करेंगे और उनको stimulate करेंगे कि वो E2 state से even state में आए और photon emit करें ऐसे क्या होगा जो photon से multiply होते रहेंगे बढ़ते रहेंगे after multiple reflection from fully reflecting end plate and partially reflecting end plate we get intense highly amplified beam of photons तो क्या होगा हमें बीम मिल जाएगी laser output और जब जैसे ही intensely हो जाएंगे हमें partially reflecting end से output मिल जाएगी एक बार फिर सुनिए दुबारा से मैंने क्या बताया कि यहां पर क्लियर कर रही हूं तो चीज़े माइक ओफ कर लिए जिसका भी माइक ओन है अंशुल माइक ओफ रखे अपना तीक है फिर से सुनिए क्या बताया एक हमारा एंड हां बोलिए नोच में एप्लोड करती हूं देख लीजिये आप यह वह तो यह लिप नोट सी एं वह नोट सी आए देखी तो लिजेव तो आपको खोड़ी लिखना पड़ेगा अपने कौपि डिखना पर बने औगे अपर अपने कॉपी मों सब्सक्राइब टोनु वहां पर है लेजर का है ओके मैं है ऐसे सुनिये क्या बताया तुम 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 मैं कैसे मैं मतलब आपके वीडियो देखने के अब बात रहे तो किसी दिन क्लास में पूछ लीजिए गार अच्धेत है। तो क्या बताया, इलेक्ट्रॉन्स हैं, इलेक्ट्रॉन्स गैस में फ्लो हो रहे हैं, उस गैस के एटम को एक्साइट गर रहे हैं। चलिए तो समझे क्या कर रहा है एलेक्ट्रॉंस हम कंटिनियस्ली फ्लो कर आ रहे हैं एक्साइटिड कर रहे हैं और उनको एक्साइटिड लेविल में पहुचा रहे हैं मैटास्टेबल स्टेट में फिलाल हम यहीं मान के चलेंगे है ना मैटास्टेबल स्टेट में अटम जादा दे रुखेगा चो फॉर्स्ट एटम 10 तो पावर माइनस 3 सेकिंड बार क्या करेगा स्पॉंटिनेस ट्रांजिशन करेगा और एक फोटोन अमिट करेगा यह फोटोन बाकि जो गैस एटम से इटू स्टेट में उनको खुद से आने से पहले ही स्टुमलेट करेगा कि वह इटू स्टेट छोड़के इवन स्टेट में आए और वन फोटोन टू फोटोन टू फोटोन पोर फोटोन बनते जाएंगे और क्या होगा पार्शली रिफ्लेक्टिंग होगा पार्शली रिफ्लेक्टिंग एंड से हमें आउट्पुट मिल जाएगा और कंटिनियस्ली प्रोसेस चल रहा है क्योंकि हम इलेक्टॉंस का कंटिनियस्ली सप्लाइब कर रहे हैं तो जैसे यह अटम नीचे आ रहा है उससे फिर एलेक्टॉन को लाइड कर ले रहे है उनको फिर excited stated में पहुंचा देहा है तो जो हमें आॉट्पुट में मिलेगी वो कंटिननियस्ली सप्लाइब हो जा रहे हैं फिड़ी excited हो रहे हैं तो आउटपुट में जो हमें भी मों है कंटिनियस्ली मिलेगी यह हमारा देखाजाए तो working है hellium neon laser काहा से the hell yeah लेजर फिलियूं लेजर के अंदर हीलियू और नियॉं दो गैसि एं और उनके भी एक के टूलेवल करते हैं तो थोड़ासा अलग वर्किंग हो जाता है तो अब इसको आगे कल कंटीनियू करेंगे